ओम नमस्युवाई, हर हर महादेव, नमस्कार दोस्तों मैं नित्यानन पांडे, आपके अपने चैनल नित्य साधना में आपका स्वागत करते हैं, तो दोस्तों आज हम चर्चा करेंगे कवपूर के बारे में, कवपूर एक ऐसा चीज होता है, दोस्तों जो मालच्मी को प्रस से जगा सकते हैं, ये तो आप जानते होंगे कि कवपूर के बिना कोई भी पूजा, पाठ, आरती, हमन अधूरा माना जाता है, यहां तक कि तांतिर क्रिया में भी कवपूर का प्रियोग किया जाता है, तो दोस्तों आज हम बताएंगे कवपूर के पांच दिब्व जिसे अगर आप करते हैं, तो आपकी सोई हुई किस्मत फिर से जग जाएगी, और इसका चमतकार अपनी आप खुली हुई आँखों से देखेंगे, तो दोस्तों मालच्छमी को प्रसंद करने के लिए, पूजा पाठ करने के लिए, घर में निगेटिव अगर उर्जा हो गई है, तो उसे दूर करने के लिए, यहां तक की तांत्रिक जो क्रिया किया जाता है, उसमें भी कपूर का प्रियोक किया जाता है, यहां तक की आवसधी में भी, आवसधी बनाने में भी कपूर का प्रियोक किया जाता है, घर में अगर नकरात्मक सक्तियां अगर बढ़ तो अगर आप कपूर जलाते हैं शुबह सामक अगर अगर कपूर अपने घर में जला करके अगर घुमाते हैं तो नकरातमक उर्जा आपके घर से दूर भाग जाती है घर के मुख्य द्वार पर अगर घर में सुखसान्ती नहीं है घर में आपके घबडाहट होती है तो घर के मुख्य द्वार पर अगर आप कपूर जल में मिला करके अगर छिड़कते हैं तो इसका लाब आपको तुरंत देखने को मिलेगा और घर में सुखसान्ती बनी रहेग कपूर के बिना आर्ती हवन फिर से मैं बताना चाहूंगा कहा आर्ती हवन को भी अधूरा माना जाता है तो दोस्तों वह कौन से उपाए हैं देखिए दोस्तों कपूर की ध्वनी अगर सुबह साम अपने घर में पूरे घर में अगर आप किवल उसे घुमाते हैं उसको जलाते हैं तो आपके घर में सुक्सांती बनी रहेगी पैसों की किल्लत दूर हो जाएगी घर से नकरात्मक उर्जा दूर चली जाएगी दूसरा चीज बताना चाहूंगा दोस्तों अगर घर में आपके निगेटी उर्जा ज्यादा हो गई है आप परसान हैं पैसों की किल्लत हैं घर में लड़ाई जगड़े हो रहे हैं तो आप इस उपाय को जरूर करिएगा गंगा जल में ठोड़ा सा एक टिकिया दो टिकिया आप ऐसे बुरादा जैसे बना लें पूरे घर में उसजल को अगर चिड़िकते हैं तो आपके घर में सुक्षांती बनी रहेगी और निगेटी उर्जा दूर होगी दूसरी चीज़ बताना चाहूंगा दोस्तों अगर कभी कभी आप देखे होंगे हमें प्रेसर बढ़ जाता है सर हमारा भारी रहने लगता है गुस्सा आता है अगर किसी का नजर हमारे उपर लग गया है तो आप एक काम करें कपूर का तेल ले लें मार्केट में कपूर का तेल मिलता है कपूर का तेल ले लें अपने नहाने के पानी में डाल करके अगर लागातार 40 दिनों तक अगर आप अश्नान करते हैं तो आपके उपर से नजर दोस्त दूर हो जाएगी और आपका जो भी सरभारी रहता है गुस्सा आता है ये समाप्त हो जाएगा और कोई भी काम आप कर रहे हैं जो कुछ काम कर रहे हैं उसमें आपका मन लगने लगेगा तो इस उपाय को अगर करना चाहते हैं तो कर सकते हैं अगली चीज बताओंगा दोस्तों पती पतनी के बीच अगर अनबन रहती है शुक्र ग्रह आपका कमजूर हो गया है तो आप एक काम करें एक पान का पत्ते ले लें पान का पत्ता ले करके उस पर दो कपूर ये टिक्की रख करके और अपने विश्तर के नीचे या तक्ये की नीचे आप उसको रख दें और उसको कम से कम एक हपते तक रहने दें उसके बाद उसको हटा करके पान की पत्ती सुख गई होगी उसको निकाल करके और कपूर को उसको रविवार के दिन उसको निकालें और उसको जला दें और जलाते समय ऐसी काम ना करें कि हमारे बीच जो भी दूरियां है जो भी अनबन है वो दूर हो जाए वो मिठ जाए दोस्तों इस उपाई को आप करके देखिएगा ये बहुत ही लाबदाएक उपाई है इस उपाई को आप जरूर करिएगा दूसरी चीज़ बताना चाहूंगा काम में अगर बार बार रुकावट आ रही है आप परिसानियों से घिरते जा रहे हैं तो सनिवार के दिन अपने नहाने के पानी में कपूर और चमेली का तेल ध्यान ने कपूर ले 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 एक टिकी कपूर ले ले थोड़ा सा उसे बुरा उस पानी से आप अश्नान करें अगर ऐसा करते हैं तो आपका सनी दोस भी दूर होता है और आपके जीवन में आने वाली जो भी रुकावटे हैं वह दूर हो जाती हैं मालच्मी की किरपा आप सदेव बनी रहती है तो दोस्तों इस उपाय को कर ले घर में अगर वास्तु दोस है तो वास्तु दोस के अस्थान पर एक कटोरी ले लें कटोरी में थोड़ा सा कपूर दो टिकी चाट टिकी उसमें डाल दें और वहीं पर उसके रख दें आपको कुछ नहीं करना है रख दें कपूर जब खत्म हो जाए उड़ जाए तो फिर उसमें दूसरी टिकी ड बस अगर इतना करते हैं तो आपके घर से वास्तु दोस्त दूर हो जाएगा और जो भी उससे आपो निगेटी उर्जा मिलती है वास्तु दोस्त से वह दूर हो जाएगी और आपके घर में सुक्सांती बनी रहेगी तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी आप कामेंट में जरूर बताईएगा मिलते हैं कुछ ऐसी ही ग्यान बर्धक वीडियो के साथ धन्यवाद